है यह दोस्ता आपको स्वागते मेरे यूट्यूब चानल में आज हम दिखने वाले स्टैक्ड यूवी क्राप हम ओरिजिन शॉट्प्वियर में कैसे तैयर करते है लाइन फॉर्मेट में हम यूवी का ग्राप आज तैयर करने वाले तो सबसे पहले ही हाँ पे आपके जो से उसका आपके पास यूवी डाटा है होगा वह यहां पर मैंने वैसे मेरा भी चार कंपर्ण से ए बी सी और डी ऐसे चार कंपर्ण से तो उनका जो यूवी का डाटा आया है वो मैंने यहां पर एक ही एक्सल में लिया है तो यहां पर आप देख सकते हैं मेरा यूवी का ज प्रइब आपको दिखाए देगे यानि पहला जो रिडिंग है 250 का है और दूसरा 250.5 का है यानि दिफ्रेंस हर एक में डिफ्रेंस सेम भी रहेगा यहां पे भी 0.5 का है यहां पे भी 0.5 तो मैं सजिश करूँगा जब भी आप कोई भी कंपोंड का अनलिसस करते हैं तो आप आपको कोई यहां पर डिपिकल्टिस आ सकते हैं स्टैक्ड यूवी ग्रफ तैयर करते वक्त तो यहां पर चार कंपट से मर लिगेंड है कॉपर है निकेल और जिंग के तो यहां से सबसे हमें पहले हमें तो यहां से इसको भी माइं डिलेट करता हूं तो यहाँ पर delete हो गया है और simply हमें यहाँ से क्या करना है सब का सब यहाँ से copy करना है तो आप यहाँ पर ध्यान में रखे तो यहाँ पर हमने data copy किया था उसको एक number पर हमें जाना है और यहाँ पर control भी करना है control भी करने के बाद यहाँ पर long name है उसमें हमें wavelength टाइब करना है यहाँ पर जो unit से वो nanometer है उसके बाद bu में हाएगा हमारा absorbance और उसका unit है au a.u. उसके बाद comments है हमारे comments में हमें जो पहला हमारा absorbance है वो लिगेंड का है दूसरा जो है वो copper complex का है तीसरा जो है nickel complex का है और चोटर जो है वो जिसीं complex का है तो यह सब कुछ comments में हमें यहाँ पर enter करना है उसके बाद यहाँ पर नीचे line driven में line टिकलिक करना है उसके बाद यहाँ पर x-axis में a को और b, c, d, e को y-comm में select करना है और ok पर click करना है इसको थोड़ा enlarge करता हूँ ओके जो अभी थिकने से इसकी 0.5 है इसको मैं क्यागरता टू करता हूँ और जो scale है वो x-axis है उसकी scale को first हम change करते हैं यहाँ हमारा case में 250 से start हो रहा है 200 से नहीं हो रहा है तो scale में हम जाएंगे और यहाँ से 250 to 800 हम जाएंगे और यह थोड़ा सा इसको हम compress करेंगे तो y-axis भी हम थोड़ा सा change करेंगे वर्टिकल का 0.25 है तो उसको 15 कर देता हूँ यह आपके सब से आपको change करना है थोड़ा बहुत जो भी आपकी जो value उससे थोड़ा सा बढ़ा करके लेना है ऊके और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर एक सेक्सिस का थोड़ा सा इस वह और बीज में चाहेए तो हमने कर दीजाँ सब्सक्राइब तयार हो गए उसके बाद हमें क्या करना है यहां से चेस्ज करना है और हमें क्या करता हूं यहां पर इसको सिलिक करता हूं इसको times new roman हमें हमें लेना है और bold और color जो है वो मैं यहां से brown कर देता हूँ वैसे simply हमें क्या करना है यहां पे भी जो हमारा wax से absorbent से उसको भी select करना है यहां पे भी times new roman, bold और उसका color जो है वो भी हमें brown रखना है उसके बाद skill जो है, उस skill को single time click करना है, times new roman पे आना है इसको भी bold करना है, वैसे हमें जो x-axis के उसको भी skill को select करना है times new roman लेना है, bold करना है, तो यह हमारा skill का हो गया है उसके बाद हमें top layer introduce करना है, add top x right y layer तो यहाँ पे click करेंगे तो वो आ जाएगा, यह जो extra content है data है उसको हम delete करेंगे, simply delete pattern पे click करना है वो data delete हो जाएगा, उसके बाद हमें क्या करना है यहाँ से यह 1.5 है, simply one time click करेंगे हम उस line पे, तो 1.5 है तो उसका हम two में convert करते हैं, यहाँ पे मैं two पे convert करता हूँ यहाँ ए सब कुछ two में convert हो जाएगा तो है हमारा जो है, stacked uvica graph यहाँ पे हमारा तयार हो गया है इसको थोड़ा सा हम क्या करेंगे, times new roman में convert करेंगे तो इसको double time click करना है, double time click करने के बाद यहाँ पे यहाँ पे percent one है, उसको select करना है और इसको times new roman में हमें लेना है times new roman और इसको bolt करना है, और इसको 20 रखना है, वैसे हमें सब को करना है यहाँ पे times new roman, times new roman और यह भी है, वो भी 20 इसको भी times new roman और यह 20 यह लास्ट वाला है, इसको भी times new roman और यह 20 और ओके पे क्लिक करना है, यहाँ पे bold I think bold रहे गये, बोल्ट करना रहे गये, इसको बोल्ट करना है, इसको भी इसको भी बॉल्ड और ओके और तो यह जो हमरब है वह वह प्रस्पिर यहां पर मिल गए अभी इसका कलर जो है हमें यहां से कलर हैंज कर सकते हैं इसको वन टाम क्लिक करें पर इंडिपेंडन करते हैं और और कलिक कर करते हैं कि आपको चेंज है तो आप चेंज कर सकते हैं तो यह फर्ष्ट वाला है हमारा कि यहां पर क्लिक करते हैं पहला वाला लिगेंड का हमारा यह दूसरा वाला है यह का है जृ मिश्ट करते हैं तो यहांस खर्ष्ट रिख लगाने के कि और अपना इंच्ट मिश्ट हैं ओठता है यहां जूसरा यहां पर ऊतल ता लड़ सकते हैं हैं कि यहां पर नीचे देख सकते हैं क्लरunta पढ़ती श्ञा तो हमारा यह Color ब्लू का हमें चेंज करना है निकल का तो यहां से मैं Red से यहां से Blue करता हूं और यह चोगता है कि यह हमारा Color जो है ओ ग्रेन का है तो यहां से Color हम जाएंगे और थोड़ा सा Green Green थोड़ा सा ले लेंगे तो बाक़ी लिगेंड का तो अल्रेड है वहां पे रोखे पर क्लिक करीं तो यह हमारा जो ग्राफ है उसका पूरा डिटेल हमें यहां после मिल जाएगा उसको simply आपको अगर उसका फ्थेम नहीं चाहे तो यहां यहां पर डिर्क लिक करना है फ्रेम पर जाना है और यहां पर बॉक्स इसको नन पर क्लिक करना है और ओके पर क्लिक करना है तो यह हमारा जो ग्राफ है उसका पूरा डिटेल भी आपको यहां पर मिल जाएगा अभी इसको डिजाइनिंग करने के लिए हमें क्या करना है यहां आपर simply हाँ जो एक्सेस उसे क्लिक करना है bottom का access है तो यहाँ पे minor ticks है minor ticks से मैं80 करता हूँ और यहाँ लायनन टिक से उसको फृटा time ले रहा है इसको major ticks से उसको in and out करेंगे और minor ticks है इसको हम in करेंगे और ok पे यह हो गया bottom का top का change करेंगे तो आपके सबसे आपको change करना है टीक है पहले bottom का करते है और यहाँ पर bottom का हमने change करेंगे उसकोफ़ाद ok पे click करना है तो यह इसा changes हो जाएगा तो यहाँ से एसे हम क्या करेंगे तॉप का भी चेंज करेंगे यहाँ पर 20 करना है तो मेरी केस में मैंने चेक कर लिया है कि यहाँ पर 20 सफिसेंट है और बाकि यहाँ पर जो है वो इन में हमें रखना है और ओके पर क्लिक करना है तो यहाँ पर कोई चेंज करने की ज़रूत नहीं तो यहाँ पर यह जो लेफ् होवाई लाइने टिक्स से यहाँ पे इन न आउट नहीं रहेगा तो यहाँ पे इन ल्में न चाहिए आण वहाईबी प्लक करता है। और लाइने यह रहाई जाएगा इसको भी खलता हूं आए उसको भी जो करता हो यहां पर इसकी value जह है उसको 80 करता हूँ और line and text तो हमारा इन ही रहेगा एक इन है तो इसको कोई change करने के जोड़ा नहीं है ओके तो यह हमारा हो गया यूवे का stacked graph in line format तो इसके बाद हमें इस graph को save कैसे कर सकते हैं वह आज हम यहां पर देखने वाले फाइल को save करने के लिए जो हमारा graph तैयर के उसको save करने के लिए हमें file पर जाना है export graphs में जाना है open dialogue box उसके बाद हम जाएंगे हिए यहां पर encapsulated तो आपको जिस format में चाहिए उस format में आप save कर सकते हैं तो आप tip format में save कर सकते हैं और उसके बाद long name आएगा तो मैं यहां पर mention करता हूँ, matter complex, उसके बाद पात है, उस कॉप को जहां पर save करना है, वहां पर आप save कर सकते हैं, यहां पर मैं save करता हूँ, यहां पर क्लिक करता हूँ, उसके बाद यहां नीचे स्क्रोल डाउन करना है, यहां पर आबाट 600 हम रखते हैं, और आपके पर क्लिक करना है, तो जो हमारा graph जो हमने अभी तयार किया है, वहां पर save हो जाएगा, तो यहां पर YouTube में चला जाता हूँ, और यहां पर जो हमने graph किया था हूँ, matter complex, यह हमारा graph यहां पर आप देख सकते हैं, यह हमारा graph यहां पर तयार हो गया है, इसको minimize कर लेता हूँ, अभी उसके बाद हम देखेंगे, हमारा जो project अभी जो हमने work किया है, वह save कैसे करते हैं, इसको लिए file में जाना है, और यहा यहां पर यहां पर सेव हो जाएगा, तो यहां पर matter complex project करके मैं यहां पर same, इसको भी YouTube वाइटी में save करता हूँ, तो format project opju में रहेगा, और यहां पर प्लिक करना है, यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर मैं open कर लेता हूँ, देखें, यहां पर matter complex project यहां पर save हो गया, तो यहां से आप directly open कर सकते हैं, तो जितना भी उबर का आपने के हैं, वो automatically वहां से open हो जाएगा, तो वीडियो अगर अच्छा लगा होगा, तो वीडियो पर लाइक कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए, अगर आपको infrared spectra होगा, XRD का spectrum analysis कैसे करते हैं, उसका details में जान करें चाहें, तो मेरे चैनल में उसके भी video की link, चैनल में उसके भी videos मैंने बना के रखें, और साथ में मैंने description box में उसका details दे रखा है,